उधार जब तक ले सकते हैं ले लो, और एक समय ऐसा आएगा भारत जैसे देश में चेक डिसऑनर करना भी एक बहुत बड़ा क्राइम है। बहुत अच्छी सेल कर दी लेकिन हाथ में कुछ प्रॉफिट बचता नहीं है। एडवोकेट के थ्रू आप लीगल नोटिस भेजेंगे तो 99% केसेस में हिंदुस्तान का व्यापारी सबसे ज्यादा चोरी करता है टैक्स की। आपका Payment डूबने की संभावना भी उतनी कम होगी। आपको क्या करना है, This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India. Hi friends, Bharat जैसे देश में व्यापार करना बहुत कठिन है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मैक्सिमम बायर को जो मटेरियल चाहिए ना वो उधार में चाहिए। बहुत कम ऐसे बिजनेसेस हैं जहाँ पर business 100% या तो कैश में होता है या 100% एडवांस Payment पर होता है। ऐसे में व्यापारी को बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ता है कि वो उधार माल तो दे देता है लेकिन धीरे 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 करते करते उसका बेड डेट बढ़ता चला जाता है, मतलब पैसा डूबना बहुत ज़्यादा शुरू हो जाता है। और एक समय ऐसा आता है कि देखने में तो लगता है बहुत अच्छी सेल कर दी लेकिन हाथ में कुछ प्रॉफिट बचता नहीं है। उस घाटे की वजह से कई बार व्यापार बंद होने की स्थिति में भी आ जाता है। तो आज हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं, how to sell goods on credit, कि हम जब उधार माल बेचें ना, पहली बात तो कोशिश करें कि उधार बेचने की नौबत ना आए। आप कुछ ऐसा एक्स्ट्रा डिस्काउंट दें जिसकी वजह से बायर आपको कैश Payment देने के लिए तैयार हो जाए, कुछ ऐसा एक्स्ट्रा ऐसा बेनिफिट दें जिसकी वजह से वो आपको पहले Payment भी कर दे। लेकिन समस्या उसके बाद भी सॉल्व नहीं होती। बहुत सारे लोग डिस्काउंट देने के बाद, ऑफर देने के बाद, सब कुछ समझाने के बाद भी माल उधार लेना ही पसंद करते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक टेंडेंसी ये भी है कि उधार जब तक ले सकते हैं ले लो, और एक समय ऐसा आएगा जब कुछ ना कुछ पैसा डुबा देंगे, मतलब पैसा देने का जो अश्योरेंस है वो खत्म हो जाएगा। तो आज हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं कि हम कैसे माल बेचें कि हमारा माल बेचने के बाद हमारा पैसा 100% सिक्योर रहे और हम लॉस में ना आए इस वजह से कि हमने माल उधार में बेच दिया और पैसा डूब गया है। तो हमें करना क्या है, सबसे पहले fix up a amount as per order value. हमें क्या करना है, सबसे पहले अपने बायर की ना एक लिमिट फिक्स कर देनी है। क्या होता है, एक ही शॉपकीपर के पास ना नंबर ऑफ बायर्स बहुत सारे होते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है, उधार देने की जो प्रक्रिया है ना वो इस तरह की बन जाती है कि एक ही व्यक्ति को हम हमारे टोटल टर्नओवर का बहुत बड़ा वॉल्यूम उधार में दे देते हैं। आइए मैं इसको एक उदाहरण के रूप में बताता हूं। मान लीजिए आपकी 1 करोड़ रुपए की सेल है, तो आपको क्या करना है, आपको अपने बायर की एक लिमिट बना देनी है कि किसी भी बायर को मैं 5 लाख रुपए से ज़्यादा का मटेरियल नहीं दूंगा। मतलब आप ऑन ऑन एवरेज 20 लोगों को 20 लोगों को मटेरियल उधार दे सकते हैं। अब ऐसा तो होगा नहीं कि 20 के 20 आपका पैसा लेके भाग जाएंगे या डूब जाएगा, लेकिन यदि आपने इस 1 करोड़ की सेल में 70%, 80% या 90% तक एक ही आदमी को उधार दिया हुआ है, और अगर वो व्यक्ति डूब जाता है या आपका पैसा नहीं देता तो आपका व्यापार बंद होने की स्थिति में आ जाएगा। ऐसे में हमें करना क्या है, fix up limit of amount. एक व्यक्ति की लिमिट अमाउंट सेट कर दो कि मैं एक व्यक्ति को इतने रुपए से ज़्यादा का उधार नहीं दूंगा। ये तो रही एक यूनिवर्सल बात, और ये व्यक्ति पर्सन टू पर्सन भी वेरी करती है। हर एक व्यक्ति की जो बाइंग कैपेसिटी है वो डिफरेंट है, तो हर व्यक्ति के अनुसार भी आप ये डिफाइन कर सकते हैं कि इसकी एक ऑर्डर वैल्यू से ज़्यादा मैं उधार नहीं दूंगा। तो सबसे पहले लिमिट फिक्स कर दो। उसके बाद define number of days of credit. अभी कई बार क्या होता है, माल उधार में जाता जा रहा है, पिछली Payment आती जा रही है, नया माल जा रहा है, पिछली Payment आ रही है, लेकिन डेज डिफाइन नहीं है। आपको हमेशा अपने बायर के साथ डेज डिफाइन करने हैं कि आपका क्रेडिट सेवन डेज का है, टेन डेज का है, फिफ्टीन डेज का है, वन मंथ का है, थ्री मंथ का है, और कोशिश करें कि कम से कम नंबर ऑफ डेज हों जिसके लिए आपने उधार दिया हुआ है। जब आप डेज डिफाइन कर देते हैं ना, तो एक तरह से आप पैसा मांगने के हकदार हो जाते हैं कि भाई पंद्रह दिन का समय मैंने दिया था, सोलह दिन हो गए, अट्ठारह दिन हो गए, प्लीज़ मेक द Payment. लेकिन अगर डेज डिफाइन नहीं है तो बहुत मुश्किल हो जाता है पैसा मांगना। इसके बाद get confirmation of order by mail और परचेज ऑर्डर। अभी ये एक प्रॉब्लम क्या है कि बहुत सारे लोग ना कच्चे में काम करते हैं, जिसकी वजह से प्रॉब्लम क्या आती है, वो माल सप्लाई करते रहते हैं लेकिन उनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं होता in terms of order, purchase order. या अगर आपके पास परचेज ऑर्डर नहीं है तो आप सबसे पहले अपना परचेज ऑर्डर अपने बायर को ज़रूर भेजें, चाहे मेल के ज़रिए भेजें या हार्ड कॉपी भेजें कि आप मुझे अपना परचेज ऑर्डर दीजिए। परचेज ऑर्डर मिलने के बाद ही आप किसी भी व्यक्ति को मटेरियल दें, तो इसका मतलब आपके पास एक ऐसा प्रूफ है कि उस व्यक्ति ने परचेज का ऑर्डर मुझे दिया था जिसके अगेंस्ट में मैंने मटेरियल सप्लाई किया है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इशू पीआई, परफॉर्मा इनवॉइस। हम क्या करते हैं, हम टैक्स बचाने के चक्कर में ना, हिंदुस्तान का व्यापारी सबसे ज़्यादा चोरी करता है टैक्स की, और टैक्स बचाने की वजह से वो क्या करता है कि परफॉर्मा इनवॉइस इशू नहीं करता। कहते बिल ही नहीं देंगे तो टैक्स भी नहीं लगेगा। लेकिन अब ऐसा है नहीं, आने वाले समय में जो लोग अपने business को ठीक तरीके से नहीं डिज़ाइन करेंगे या ड्राफ्ट करेंगे उनका business बंद होने की कगार पर आ जाएगा और गवर्नमेंट के कंप्लाइंसेज इस तरह के हो जाएंगे कि आप टैक्स की चोरी कर ही नहीं पाएंगे। इसीलिए करना क्या है, सबसे पहले उससे परचेज ऑर्डर लें और उस परचेज ऑर्डर के अगेंस्ट पीआई, परफॉर्मा इनवॉइस, मतलब इनवॉइस का एक प्रारूप होता है कि आपने मुझे परचेज के लिए ऑर्डर दिया और अब मैं आपको कंफर्मेशन दे रहा हूं कि हाँ ये ये मटेरियल मैं आपको देने वाला हूं जिसका इनवॉइस ही होगा। उसके बाद get PDC of invoice value. Suppose आपने किसी को सेवेंटी लाख रुपए का मटेरियल दिया है तो सेवेंटी लाख प्लस जीएसटी, अगर वो इंक्लूडिंग है तो इंक्लूडिंग जीएसटी, अगर एक्स्ट्रा है तो एक्स्ट्रा जीएसटी के साथ आप उनसे पीडीसी चार्ज करें, पीडीसी रिसीव कर लें, पोस्ट डेटेड चेक, कि ठीक है आपने मुझसे पंद्रह दिन का समय लिया है पर पंद्रह दिन के बाद का मुझे एक चेक दे दें। और फ्रेंड्स एक बात मैं आपको बता देता हूं, भारत जैसे देश में चेक डिसऑनर करना भी एक बहुत बड़ा क्राइम है। तो आपके पास कंफर्मेशन ऑफ Payment है कि अगर वो व्यक्ति अपने निश्चित समय पर Payment नहीं देता तो आप पीडीसी जमा कर देंगे, चेक जमा कर देंगे और Payment के लिए रिकवरी का।
हकदार आप बन जाएंगे। उसके बाद issue bill with GST and e-way. हम लोग केवल और केवल जीएसटी बचाने की वजह से ना, टैक्स बचाने की वजह से बिल इशू नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप जीएसटी का बिल काटते हैं, साथ में ई वे फॉर्म देते हैं, आपको पता है कि अगर आपकी बिलिंग स्टेट, डायरेक्ट स्टेट में फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर है तो आपको ई वे बिल निकालना पड़ेगा। आप ई वे बिल निकालकर जीएसटी के साथ उस व्यक्ति को बिल इशू करें and get confirmation of delivery. हम लोग जब मटेरियल भेजते हैं ना, तो मटेरियल भेजने के बाद एक रिसीविंग होती है कि हाँ सामने वाले व्यक्ति को मटेरियल रिसीव हो गया है, और जैसे ही वो डिलीवरी आपका मटेरियल जाए उससे रिसीविंग आप ज़रूर लें और रिसीविंग को एक सेपरेट रिकॉर्ड में लगा के रखें। डॉक्यूमेंटेशन जितना बेहतर होगा ना, आपका Payment डूबने की संभावना भी उतनी कम होगी। आपको क्या करना है, आपको डिलीवरी की एक फाइल रखनी है जिसमें आप सारे डिलीवरी लेटर्स डाल के रखते हैं। इसके अलावा उसके बाद ask for the payment on due date. ज़रूरी नहीं कि हर व्यक्ति आपको चेक के थ्रू ही Payment करेगा, लेकिन उसने पीडीसी आपको दिया हुआ है, एक तरह से सिक्योरिटी दी हुई है। वो कहता है ठीक है मेरा पीडीसी रिटर्न कर दो और मैं आपको कैश Payment या ऑनलाइन अकाउंट ट्रांसफ़र या आरटीजीएस या किसी भी तरीके से आपको रेमिटेंस भेज रहा हूँ। तो Payment रिसीव होने के बाद ही आप उसको कैंसिल्ड पीडीसी देंगे। कई बार क्या होता है वो पीडीसी मंगा लेगा लेकिन Payment नहीं देगा, तो यहाँ भी समझ लो कि पैसा डूबने की संभावना है। तो ऐसे में आपको करना क्या है, उसके बाद अगर वो व्यक्ति कहता है कि ठीक है मैं अभी वो डिले कर रहा है बार बार कि पंद्रह दिन का समय हो गया है, कह रहे नहीं मैं अभी आपको पंद्रह दिन बाद दूंगा या दस दिन बाद दूंगा, वो डिले करता जा रहा है। और ध्यान रखिए एक चेक की एक लिमिट होती है कि इतनी नंबर ऑफ डेज के अंदर आपका चेक अगर इनकैश नहीं हुआ है तो वो चेक इनवैलिड हो जाएगा। इसीलिए आपको क्या काम करना है, अगर आपके डिफाइंड फिफ्टीन डेज के बाद वो आपको Payment नहीं दे रहा है तो आपको सबसे पहला काम करना है कि sir प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है कि आप Payment दें वरना मैं चेक डिपॉजिट कर दूंगा। और वो आपको कोशिश करेगा, चाहे वो साइकोलॉजिकल दबाव बनाए, इमोशनल दबाव बनाए या एक रिक्वेस्ट फॉर्म में बोले कि चेक जमा मत करो मैं आपको Payment करवाता हूँ। तो बोले सर कोई बात नहीं, मैंने चेक डिपॉजिट कर दिया है। जैसे ही आप चेक डिपॉजिट करेंगे या तो उसके अकाउंट में बैलेंस होगा तो आपका चेक कैश हो जाएगा, आपके अकाउंट में फंड ट्रांसफर आ जाएगा, या उसका चेक बाउंस हो जाएगा। इन केस अगर चेक बाउंस होता है तो ये एक क्रिमिनल ऑफेंस है उस व्यक्ति के खिलाफ कि उसका चेक बाउंस हो गया है। आप जैसे ही उसको लीगल नोटिस सर्व करेंगे by the way of advocate के थ्रू आप लीगल नोटिस भेजेंगे तो 99% केसेस में जैसे ही आप लीगल नोटिस भेजते हैं आपकी Payment आपको मिल जाती है। बहुत कम केसेस में ये केस आगे चलता है, तो आप चेक बाउंस का केस उस कंज्यूमर के खिलाफ, उस बायर के खिलाफ आप डाल सकते हैं और अपनी Payment को रिसीव कर सकते हैं। फ्रेंड्स ध्यान रखिए, अगर आप इन सभी स्टेप्स को फॉलो नहीं करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि मेरे व्यापार में ना मेरा business का रिलेशन इतना बढ़िया बन चुका है कि मेरी Payment डूबने की संभावना नहीं है। तो आप देखिए पिछले कुछ वर्षों में व्यापार की जो स्थिति भारत में पैदा हुई है ना, उसमें अच्छे अच्छे लोगों का पैसा डूब गया है और बहुत एस्टेब्लिश business ओनर भी अपने business को बंद करके मार्केट से आउट हो गए हैं और बहुत सारे लोगों का करोड़ों रुपया ऐसे लोगों के पास डूब गया है जिनके पास पैसा डूबने की कोई संभावना भी नहीं थी।
यदि आपका सिस्टम सही होगा, मेथड सही होगा, स्टेप सही होंगे, तो आपके पैसे डूबने की संभावना निन्यानवे प्रतिशत तक कम हो जाएगी। इसीलिए ज़रूरी है इन सभी स्टेप्स को फॉलो करना। फ्रेंड्स, business से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पर बहुत सारे business Videos आपको मिलने वाले हैं, सेल्स से रिलेटेड, मार्केटिंग से रिलेटेड, प्रमोशन से related, franchise, expansion, import export, buyer कैसे ढूंढें, ऑनलाइन ऑफलाइन, हर विषय पर आपको वीडियो मिलेंगे। ज़रूरत है इन चीज़ों को सीखने की, समझने की और अपने business में इंप्लीमेंट करने की। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके। इसीलिए मैं अपने business टाइम से सेपरेट टाइम आप लोगों के लिए निकालकर business Videos बनाता हूं, ताकि आप भी प्रैक्टिकल अनुभव को जान सके कि कैसे हमारी इंडस्ट्री बहुत तेज़ी से प्रोग्रेस कर रही है। इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।